इरान के सुप्रिम लीडर आयातुल्ला आली खामिनई की ये तस्वीर दुन्या को चौकाने के लिए काफी है इस्राइल पर हमले के बाद इजबुल्ला चीफ असन नसरल्ला को याद करते हुए खामिनई ने जो कहा उसे दुनिया बहुत ध्यान से सुन रही थी क्योंकि इरान की धंकी को अब कोई हलके में नहीं ले सकता नसरल्ला की मौत के बाद से इरान सीधे तोर पर इस्राइल से टक कर ले रहा है हाला कि इरान ने ये जरूर कहा है कि वो युद नहीं चाहता लेकिन अगर इस्राइल अपनी मनमानी करेगा तो वो भी माकूल जवाब देगा इरान के सुप्रिम लीडर आयातुला खामिनई ने भी इस्राइल को चेता दिया है उन्होंने हसन नसरल्ला की याद में ग्रैंड मस्जिद में हुकार भरी जिसमें उन्होंने फलिस्तीन और इस्राइल के बीक्चों रहे संघर्ष को लेकर बात कही है इरानी सुप्रिम लीडर ने पिछने पास साल में पहली बार नमाज के बाद भाशवड़ दिया है एयातुला अली खामिनई ने तहरान में जूमे की नमाज अदा की और उसके बाद कहा कि दुनिया के मुसल्मानों की एक बज़ब हमें दुश्मनों के खिलाफ एक जुठ होकर रहना होगा उन्होंने कहा कि कुरान की निती मुसल्मानों के लिए यही है कि इसलामी सरकारें एक दूसरे के साथ मिलकर रहे हैं अल्ला की बताय रास्ते पर चलें साथ ही उन्होंने इस्राइल पर फिर हमला करने की धमकी भी दी इस्राइल संग जंग में उतर चुके इरान की सुप्रिम लीडर ने दुनिया के मुसलिम देशों को संबोधित करते हुए का कि अगर आप में ये एक जुटता है तो खुदा का आशिरवाद आपके साथ है और आप अपने दुश्मनों पर फते हासिल करेंगे सुप्रिम लीडर ने इस्राइल के खिलाफ इस जंग में अरब के मुसलमानों से वियागरह किया और कहा कि इस्राइल के खिलाफ जंग में हमारा साथ देए उन्होंने कहा कि मैं अरब के मुसलमानों से कह रहा हूँ कि हमारा साथ दो लेबनान के लिए हम सब कुछ करेंगे अगर जरूरत पड़ी तो इसराइल पर हम फिर हमला करें बतादे कि खामनेई ने करीब पास साल पहले इरान के इसलामिक रेवलुज्मरी कार्ड कोप्स के कमांडर कासिम सुलमानी की मौत के बाद पहली बार जुमे की नमाज अदा की है खामनेई ने कहा कि फिलिस्तीन पर दुश्मनों का कबजा है फिलिस्तीन को जमीन वापस लेने का हक है इरान से लेबनान तक मुसल्मान एक जुठ हो जाए मस्जिद में संबोधन के दौरान सुप्रीम लीडर खामनेई ने कहा कि इरान का दुश्मन फिलिस्तीन, लेबनान, इराथ, मिसर, सीरिया और यमन का दुश्मन है दुश्मन हर जगे एक खास तरीके से काम कर रहा है लेकिन उपरेशन रू मेखी है और वे वहीं से आदेश लेते हैं अगर दुश्मन को एक देश से रहात मिलती है तो वह दूसरे देश में चला जाता है फिलिस्तीनी लोगों को उस दुश्मन के खिलाफ खड़े होने का हक है जिस से उनकी जमीन पर कबजा लिया है और उसके जीवन को बरबाद कर दिया है फिलिस्तीनीों का बचाफ करना जायज है और उनकी मदद करना भी जायज है कर दो झाल जायज है